संसार में तुम्हें क्लेश सहना पड़ेगा, परंतु ढाढ़स रखो, मैंने संसार पर विजय पाई है। संत योहन का सुसमाचार अध्याय सोलह पद संख्या तैंतीस। आज का शुभ संदेश, पृथ्वी के राज्यों ईश्वर का भजन गाओ। पृथ्वी के राज्यों ईश्वर का भजन गाओ। क्रिस्त में मेरे प्यारे भाई और बहनों, प्रभु यीशु मसीह अपने शिष्यों से बिछुड़कर प्रभु ईश्वर के पास जाने वाले हैं। जो कुछ उन्होंने अपने शिष्यों को समझाया था, दृष्टांतों के द्वारा, चमत्कारों के द्वारा, अपने शब्दों के द्वारा, अपने व्यवहार के द्वारा, सब कुछ खत्म करने के बाद प्रभु उनसे एक प्रश्न पूछते हैं, क्या तुम अब विश्वास करते हो? यानी सब देखने के बाद, मुझे अनुभव करने के बाद, मेरे साथ रहने के बाद, क्या तुम विश्वास करते हो कि मैं पिता ईश्वर का पुत्र हूं? मैं इस संसार का नहीं हूं, मैं एक मुक्तिदाता हूं, मैं आप सबके लिए आया हूं। यह शायद ये दुख भरा प्रश्न होगा। प्रभु ने देखा होगा, अनुभव किया होगा, शिष्य प्रभु के साथ रहने के बावजूद भी वो उन दोनों में एकता नहीं थी। प्रभु को करीब से नहीं जान पाए थे वो। शायद ये दुखी होकर संसार से जाने के पहले, मृत्यु के पहले प्रभु ये उनसे प्रश्न पूछते हैं और वो अंत में कहते हैं, संसार में तुम्हें क्लेश सहना पड़ेगा, दुख दर्द सहना पड़ेगा, परेशानियों को सहना पड़ेगा, क्योंकि आप लोग मुझमें विश्वास करोगे, मेरे जीवन में आप जीवन बिताओगे, मेरे बारे में आप सोच कर परख कर वो काम दुनिया में करेंगे। और कहते हैं, डरो नहीं, ढाढ़स रखो, विश्वास करो, मैं तुम्हारे साथ हूं। संसार को मैंने विजय पाया है। जी हाँ मेरे प्यारे भाई तो बहनों, एक जगह सांत्वना भरित शब्द प्रभु यीशु बोलते हैं, दूसरी जगह दुख भरे शब्द। दोनों को तालमेल रखते हुए हमें अपने जीवन को आगे बढ़ाना है। इस संसार में रहते हुए दुख दर्द सहना पड़ता है, लेकिन यदि हम उस एकमात्र पुत्र पर जो प्रभु यीशु है उनमें विश्वास करेंगे, शायद आध्यात्मिक आंतरिक शक्ति वो जरूर हमें देगा। आइए उनसे प्रार्थना करें, जैसे उन्होंने इस संसार पर विजय पाए थे, हम भी अपने कमजोरियों पर विजय पाते हुए प्रभु का, प्रभु पर विश्वास करते हुए उनका अनुसरण करें। आमीन।